दिनेश निम्बावत। हम भौगोलिक विचारधाराओं की सीरीज को आगे लेकर चल रहे हैं। हमने काफ़ी भूगोलवेत्ताओं के बारे में बात की और आज हम अगले भूगोलवेत्ता के संदर्भ में बात करेंगे। आज हम बात करेंगे रिटर के बारे में। कार्ल रिटर के बारे में पढ़ेंगे और इनका योगदान भूगोल में किस तरीके से है, जिनको लेकर भूगोल की श्रृंखला में रिटर का नाम महत्वपूर्ण आता है। आपसे निवेदन, इस चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। अगर आप कोई कंटेंट चाहते हैं या फिर कोई सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। कार्ल रिटर, कार्ल रिटर को देखा जाए, कार्ल रिटर को देखें तो इन्हें आधुनिक वैज्ञानिक युग का एक संस्थापक इनको कहा जाता है। सबसे पहली बात ये। दूसरा, आराम कुर्सी पर आसीन भूगोलवेत्ता रिटर को कहा जाता है। इनका जो टाइम पीरियड की बात करें तो टाइम पीरियड रिटर का 1779 से 1859 तक इसका टाइम पीरियड है। कार्ल रिटर तुलनात्मक भूगोल के जनक कहे जाते हैं। तुलनात्मक कंपैरेटिव ज्योग्राफी के जनक कहे जाते हैं कार्ल रिटर। रिटर जो है बर्लिन विश्वविद्यालय में भूगोल के प्रोफेसर थे ये, बर्लिन में। इनका ग्रंथ है जो कि बहुत फेमस ग्रंथ है, ये इसको आप याद करके रखिएगा। इस ग्रंथ का नाम है अर्धकुंडे। कौन सा कुंड है? अर्धकुंडे। किसकी रचना है? कार्ल रिटर की, अर्धकुंडे। अब इनका जन्म हुआ 1779 में, एक काई चिकित्सकों के परिवार में इनका जन्म हुआ और फ्रैंकफर्ट के समीप, फ्रैंकफर्ट के समीप गोथा नगर में इनका जो है काय चिकित्सकों के परिवार में इनका जन्म हुआ। मतलब एक संपन्न परिवार कह सकते हैं। सत्रह वर्ष की आयु में रिटर ने हेले विश्वविद्यालय में प्रवेश लिया। हेले विश्वविद्यालय में सत्रह साल की उम्र में इन्होंने प्रवेश लिया, जहां उनकी शिक्षा गणित, दर्शनशास्त्र, इतिहास और प्राकृतिक विज्ञान में हुई थी। 1798 में फ्रैंकफर्ट, जो कि जर्मनी में है, धनी परिवार में शिक्षक, ये शिक्षक बने धनी परिवार के शिक्षक में ये 20 वर्ष रहे और उसके बाद स्विट्ज़रलैंड और इटली की यात्रा इन्होंने की। ये फ्रैंकफर्ट जर्मनी के अंदर कितने साल रहे? 20 साल नहीं ये रहे थे। उसके बाद स्विट्ज़रलैंड और इटली की यात्रा इन्होंने की। 1819 में फ्रैंकफर्ट के जिमने जिम्नेशियम में इतिहास भूगोल का प्रोफेसर इनको रिटर को नियुक्त किया गया। फ्रैंकफर्ट के जिम्नेशियम में इतिहास और भूगोल का प्रोफेसर इनको बनाया गया। किसको? रिटर को।
फिर 1859 में इनकी मृत्यु हो गई। अब रिटर की पुस्तकें देखते हैं। 1804 1804 में यूरोप का भौगोलिक, ऐतिहासिक और सांख्यिकी चित्रण, इनकी पुस्तक है यूरोप का भौगोलिक, ऐतिहासिक और सांख्यिकी चित्रण 1804 में। फिर बात करते हैं 1833, 1833 में historical elements in geographical science, ये इनकी पुस्तक है। और 1836 में रिसोर्सेज ऑफ द अर्थ, ये भी इनकी रचना है। 1833 यानी 1833 में historical elements in geographical science और 1836 में रिसोर्सेज ऑफ द अर्थ, ये इनकी रचनाएं हैं। 1806 में बात करें, 1806 में यूरोप के छह मानचित्र, ये इनकी रचना है, यूरोप के छह मानचित्र। फिर 1807 में, 1807 में यूरोप के भूगोल का दूसरा खंड इन्होंने यहाँ प्रकाशित किया, यूरोप के भूगोल का दूसरा खंड 1807 में। फिर बात करें 1815 में, 1815 में इस वर्ष तक विधि तंत्र पर कई शोध पत्रों का इन्होंने प्रकाशन किया था। यहाँ तक कई सारे जो रिसर्च इन्होंने किए थे उन रिसर्च पत्रों को यहाँ इन्होंने प्रकाशित करवाया। 1817 की बात करें, 1817 में भौगोलिक ग्रंथ अर्धकुंडे, इसका प्रथम खंड आया था। कब आया प्रथम खंड अर्धकुंडे का? 1817 में। और ये किस पर डिपेंड था? ये प्रथम खंड आया कहाँ और डिपेंड अफ्रीका महाद्वीप के संदर्भ में था ये। 1818 में यानी 1818, 1818 में अर्धकुंडे का द्वितीय खंड आया जिसमें एशिया महाद्वीप का वर्णन था। पहले में किसका था? पहले में अफ्रीका महाद्वीप का था और दूसरे में किसका था? एशिया महाद्वीप का वर्णन था अर्धकुंडे के सेकंड खंड में। चलिए फिर बात करते हैं 1859 तक, 1859 में इनकी मृत्यु हो गई रिटर की और 1859 तक अर्धकुंडे के नौ ग्रंथों का प्रकाशन हो चुका था। भौगोलिक अध्ययन का प्रथम गुण क्षेत्रीय धरातलीय दशाओं का जानना है, ये अर्धकुंडे के अंतर्गत है। क्या क्या है देखिए, अर्धकुंडे के अंतर्गत क्या है, क्या इसकी विशेषताएं क्या है, इसके अंदर मटेरियल क्या है, कंटेंट क्या है, वो देखें। भौगोलिक अध्ययन का प्रथम गुण क्या है? क्षेत्रीय धरातलीय दशाओं का जानना। दूसरा गुण इसमें क्या बताया? उस क्षेत्र में जल संसाधन, जल वितरण, जल वितरण, फिर सागर, महासागरों की स्थिति, वायुमंडलीय दशाओं आदि का ज्ञान प्राप्त करना। ये बातें किसके अंदर है? ये अर्धकुंडे के अंदर है। अर्धकुंडे किसकी रचना है? कार्ल रिटर की रचना है।
फिर इसमें तीसरा गुण जो बताया वो उस क्षेत्र के खनिज, वनस्पति, जीव जंतु के वितरण का अध्ययन करना। उस क्षेत्र में जो खनिज है, वनस्पति है, जीव जंतु है, उनका डिस्ट्रीब्यूशन भी किस प्रकार से है उसका भी अध्ययन करना ये अर्धकुंडे के अंतर्गत है। फिर बात करें 1828 में, 1828 में इन्होंने भौगोलिक समिति की स्थापना की। वर्तमान में भूगोल का संस्थापक कहा जाता है किसको? कार्ल रिटर को कहा जाता है भूगोल का संस्थापक, वर्तमान भूगोल का संस्थापक। तो पूछा भी जा सकता है, आ भी सकता है कि वर्तमान भूगोल का संस्थापक किसे कहा जाता है, तो कार्ल रिटर को कहा जाता है। ये एक धार्मिक प्रवृत्ति का स्व उद्देश्यवादी भौगोलिक विचारक था। एक धार्मिक प्रवृत्ति का था, स्व उद्देश्यवादी, जो भी कार्य जो करता था उसको उद्देश्य निर्धारण करके करता था, यानी कि भूगोल को उद्देश्य निर्धारणवादी बताया किसने? कार्ल रिटर ने। ये विचारक यानी कि एक दो धार्मिक प्रवृत्ति के भी थे और वो स्व उद्देश्यवादी भौगोलिक विचारधारा के समर्थक थे ये। अब उनका विचार था कि सृष्टि की उत्पत्ति, देखिएगा किस प्रकार से समावेश किया इन्होंने। धार्मिक प्रवृत्ति की बात भी कर लेते हैं, स्व उद्देश्यवादी भौगोलिक विचारधारा को किस प्रकार से इन्होंने समावेशन किया देखिएगा। इनका विचार था कि सृष्टि की उत्पत्ति में परमात्मा की विशेष नियोजन व्यवस्था है। धार्मिक प्रवृत्ति आ गई ना, नियोजन, उद्देश्य, स्व उद्देश्य भौगोलिक विचारधारा की बात आ गई। अब देखिएगा इन्होंने क्या कहा कि जो है सृष्टि की उत्पत्ति है, सृष्टि का जो सर्जन हुआ है उस सर्जन में परमात्मा की विशेष नियोजन व्यवस्था, यानी कि परमात्मा या ईश्वर का है, ईश्वर की जो है प्री प्लानिंग है। यानी कि नियोजन का मतलब क्या होता है? प्लान करना। नियोजन का सीधा सा अर्थ है प्लानिंग करना, यानी कि इस सृष्टि की रचना में परमात्मा यानी कि गॉड कहें, ईश्वर कहें, ईश्वर की बेहतरीन प्लानिंग है, प्लानिंग की व्यवस्था है ये इन्होंने। इसलिए मनुष्य और प्रकृति में समन्वय होना चाहिए। ये बात कही किसने? रिटर ने कहा कि इस सृष्टि के सर्जन में या इस सृष्टि की उत्पत्ति में परमात्मा की विशेष नियोजन व्यवस्था है, इसलिए क्या मनुष्य और प्रकृति में समन्वय होना चाहिए, कोऑर्डिनेशन होना चाहिए। कौन कहता है? रिटर कहता है। कौन कहता है? ये कार्ल रिटर कहता है। फिर बात करते हैं अब रिटर के जो अध्ययन का क्षेत्र था वो देखें और इनकी जो वर्णन की विधियां थी उन विधियों को देखते हैं। सबसे पहले बात करें रिटर ने अपने अध्ययन में कौन-कौन सी विधियों को काम में लिया था वो देखें। अनुभाविक विधि, एम्पिरिकल मेथड।
दूसरी तुलनात्मक अनुभाविक विधि यानी खुद के अनुभव के आधार पर, दूसरा तुलनात्मक विधि कंपैरेटिव मेथड, तीसरा इन्होंने लिया विश्लेषणात्मक और संश्लेषणात्मक विधि एनालिसिस एंड सिंथेसिस मेथड, फिर लिया मानचित्रण लिपि। विश्लेषण और संश्लेषण, इस शब्द, ये दो शब्द अलग अलग हैं, इन शब्दों में डिफरेंस काफ़ी है। विश्लेषण और संश्लेषण दोनों चीज़ें अलग अलग हैं। इसको देखें तो विश्लेषण एक ही जो टॉपिक है, यूनिट है या माने तो उसका अलग अलग अध्ययन करना ये विश्लेषण में आता है, और जो टॉपिक यहाँ हमने अध्ययन किया उसको एक ही समरी में समझना वो आता है संश्लेषण के अंतर्गत। यानी कि पूरा का पूरा निचोड़ माने सब इन चारों जो चार पांच टॉपिक हमने अलग अलग जिसका विश्लेषण किया है उनको एक में अध्ययन करना यानी कि समरी तैयार करना, उसे हम संश्लेषणात्मक कहते हैं या संश्लेषण कहते हैं। ये डिफरेंस है दोनों में, विश्लेषण और संश्लेषण में। फिर मानचित्र कार्टोग्राफी मेथड। अब बात करें रिटर की विचारधाराएं किस प्रकार की, तीन विचारधाराओं को समझते हैं। रिटर वातावरण निश्चयवाद को मानने वाले थे। वातावरण निश्चयवाद का क्या मतलब हो गया? वातावरण निश्चयवाद आगे हम पढ़ेंगे। आप बताइएगा ये जो निश्चयवाद है इस टॉपिक को आप पढ़ना चाहते हैं तो कमेंट जरूर कीजिएगा। निश्चयवाद अपना एक अलग से टॉपिक है। यहाँ देख लेते हैं वातावरण निश्चयवाद। निश्चयवाद के आगे एक शब्द लिख रखा है वातावरण निश्चयवाद। निश्चयवाद में हमने क्या प्रकृति को सर्वोपरि माना, यहाँ प्रकृति के वातावरण को यहाँ सर्वोपरि मान लिया गया है। अब रिटर क्या करते हैं, वातावरण निश्चयवादी यानी कि वातावरण को प्रमुखता देते हैं। रिटर वातावरण निश्चयवादी निश्चयवाद को मानने वाले थे। उसके मतानुसार भौगोलिक विविधता के द्वारा ऐतिहासिक विविधता उत्पन्न होती है। तो इन्होंने प्रमुख किसको माना? भौगोलिक विविधता। भौगोलिक it means वातावरण निश्चयवाद की बात इन्होंने की। यहाँ प्रमुख भाई प्रमुख किसको माना? प्रकृति को जो प्रमुख मानेगा, जो ज़्यादा महत्व देगा, वो निश्चयवाद के अंतर्गत आता है, आपको पता होगा। अब इन्होंने जो है, इन्होंने कहा कि जो भौगोलिक विविधता है, ज्योग्राफिकल डाइवर्सिटी, ज्योग्राफिकल डाइवर्सिटी के द्वारा ही हिस्टोरिकल डाइवर्सिटी उत्पन्न होती है। ये कहते हैं रिटर कहते हैं कि जब भौगोलिक विविधता होगी तब ऐतिहासिक विविधता उत्पन्न होगी। कैसे समझ सकते हैं इसको? भारत के संदर्भ में देखें आप तो अलग-अलग भौगोलिक विविधताएं हैं। उत्तर में चलें, भारत के उत्तर में आप जाएं तो हिमालय, बर्फ़ ही बर्फ़, और वहीं भारत के पश्चिम में चले जाएं तो आपको मरुस्थल मिलेगा, और वहीं अगर आप पूर्व की तरफ चले गए तो पहाड़ियां हैं।
तो मतलब ये है कि जैसा वहाँ का भौगोलिक वातावरण होगा, वहाँ ऐतिहासिक स्मृतियाँ उसी तरह की होगी, उसी तरीके के इतिहास का सर्जन वहाँ होगा। तो रिटर यहाँ कहता है कि जिस प्रकार का भौगोलिक विविधता होगी उसी प्रकार क्या ऐतिहासिक विविधता उत्पन्न होगी, ये कहता है कॉल रिटर। अब देखिएगा आगे बात करते हैं। किसी क्षेत्र की भूरचना, जलवायु, पौधों, जंतुओं और मनुष्यों में अंतर संबंध मानता है। ये क्या करते हैं, इन्होंने कहा कि ये रचना जो है, किसी क्षेत्र की रचना कैसे हुई, जलवायु, पौधों और जंतुओं में और मनुष्यों में अंतर संबंध मानता है। अंतर संबंध का मतलब एक दूसरे पर डिपेंड हुए, एक दूसरे के साथ इंटरेक्शंस करते हैं ये, क्योंकि एक दूसरे पर डिपेंड है। मनुष्य, प्रकृति दोनों एक दूसरे पर डिपेंड है। इसका उद्देश्य समस्त स्थल का सजीव चित्रण प्रस्तुत करना है। इसका मत था कि पृथ्वी और उसके निवासियों में सबसे अधिक घनिष्ठ और पारस्परिक संबंध होते हैं। ये क्या कहते हैं कि पृथ्वी और उसके निवासी जो हैं, एक तो पृथ्वी, पृथ्वी पर रहने वाले जो निवासी हैं उनमें सबसे अधिक घनिष्ठ संबंध होते हैं। फिर मानव केंद्रित भूगोल को अपनाया, मानव को केंद्र में रखकर इन्होंने भूगोल को अपनाया। किसने? कोल रिटर ने। पारदर्शिक प्रणाली को अपनाया, रीजनल जो है सिस्टम उनको अपनाया कॉल रिटर ने। और ईश्वर उद्देश्यवादी विचारधारा, ईश्वर उद्देश्यवादी विचारधारा, चूंकि पहले ही बात कर चुके हैं धार्मिक प्रवृत्ति का था ये, तो ईश्वर उद्देश्यवादी विचारधारा इन्होंने अपनाई। अब फिर बात करते हैं कि रिटर, और देख लेते हैं इनके बारे में रिटर के संदर्भ में। हमें पृथ्वी के नियमों के बारे में स्वयं प्रकृति यानी पृथ्वी से पूछताछ करनी चाहिए। यानी ये क्या कहते हैं कि जो हमें पृथ्वी के जो नियम है ना, ये नियम स्वयं पृथ्वी से पूछताछ करनी चाहिए इसके बारे में। यानी कि उसको समझना, पृथ्वी से पूछताछ का मतलब उसको समझना है कि पृथ्वी, पृथ्वी पर भौगोलिक स्थिति कैसी है, किस प्रकार से पारिस्परिक संबंध है, उनको समझना। इनका कहने का तात्पर्य यहाँ यहाँ ऐसा है। तो आप बाकी तो आप पृथ्वी के नियम आप पृथ्वी से कैसे पूछेंगे, ऐसे तो जाके पूछेंगे नहीं, बताओ पृथ्वी तुम्हारे नियम क्या है, नहीं, उसको आप समझना पड़ेगा, उसकी विविधता को देखेंगे आप और उसकी पारस्परिक निर्भरता, हम किस तरीके से निर्भर हैं वो देखना पड़ेगा। भूगोल का व्यक्तिगत पौधों से कम लेना देना है। इसका विषय धरातल पर वनस्पति जीव जंतुओं की सतह। भूगोल का जो है व्यक्तिगत पौधों से कम लेना देना है और उसका जो विषय है वो धरती धरातल पर क्या वनस्पति और जीव जंतुओं की सतह से है। रिटर ने अपना अध्ययन जो बात की ना संश्लेषित वाली, रिटर ने अपना अध्ययन सांश्लेषिक यानी कि सिंथेसिस, संश्लेषण की बात जैसा कि हमने की वैसे विधि से किया। रिटर के अनुसार पृथ्वी की रचना मनुष्य के निवास के रूप में हुई और इसे रिटर का धार्मिक उपागम कहा जा सकता है। रिटर क्या कहते हैं कि पृथ्वी की जो रचना हुई है वो मनुष्य के निवास के रूप में हुई है। इसे हम, इसे रिटर का क्या कह सकते हैं? धार्मिक उपागम कह सकते हैं इसको। चलिए, ये बात हमने की कार्ल रिटर के बारे में, ज्योग्राफर हैं। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ऐसा है तो इस वीडियो का आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और कमेंट तो आप कर ही देंगे, है ना। तो नमस्कार, बने रहे ऐसे हमारे साथ। नमस्कार।